So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे iPhone 12 सीरीज़ में कैलकुलेटर अगर वर्क न करे तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। जब आपको कैलकुलेटर में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप अपने iPhone 12 को एक बार स्विच ऑफ करें, फिर स्विच ऑन करें, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाए। या फिर अगर ये तरीका काम नहीं करता तो सेकंड आपको अपना कैलकुलेटर को लॉन्ग प्रेस करना है, देन आपको रिमूव ऐप पे क्लिक करना होगा और सिंपल आप इसे डिलीट करें। अब डिलीट करने के बाद जो है आपको अपना ऐप स्टोर ओपन करना है, देन आपको ऐप सर्च कर देना होगा और यहाँ पे हम सर्च कर देंगे कैलकुलेटर। देन यहाँ पे आपको अपना कैलकुलेटर शो करेगा और सिंपल आप इसे फिर से री इंस्टॉल कर लीजिएगा। जब आप इसे फिर से री इंस्टॉल करेंगे तो आप जब इसे ओपन करेंगे तो जो आपको प्रॉब्लम आ रही थी पहले, अब वो प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.